नमस्ते दोस्तों, Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी ज़रा भी पसंद आती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं।
भाई रेसिपी बनाते हैं, बहुत ही टेस्टी ये बनेगी, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए भाई, यहाँ पे मैंने लिया है एक मिक्सिंग बोल और यहाँ पे मैंने लिया है एक कटोरी चावल। फ्रेंड्स, यहाँ पे बासमती चावल का यूज़ नहीं करना है या फिर पुलाव राइस का भी बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। जो हम घर में डेली चावल खाते हैं ना, बस यहाँ पे मैंने वही चावल लिया है। इसी से आपको बेस्ट रिज़ल्ट मिलेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो चलिए भाई, यहाँ पे मैंने डेढ़ कटोरी चावल ले लिया है, नॉर्मल चावल है जो हम डेली खाते हैं। चलिए भाई, डेढ़ कटोरी चावल ले लिया है। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक कटोरी हरी वाली उड़द की दाल। तो फ्रेंड्स, मेजरमेंट ध्यान से समझ लीजिएगा कि डेढ़ कटोरी चावल के जो है मुकाबले हमें यहाँ पे एक कटोरी दाल लेनी है। आप यहाँ पे इस रेसिपी को और हेल्दी बनाने के लिए आप यहाँ पे क्या करें, एक कटोरी जो हमने उड़द दाल ली है ना, उसकी जगह मूंग की दाल भी ले सकते हैं, छिली भी ले सकते हैं, बगैर छिली भी ले सकते हैं। तो चलिए दोनों चीज़ों को हमने अच्छे से कर लिया है मिक्स। अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से रगड़ करके दो से तीन बार बढ़िया से धो लेंगे, क्योंकि काफ़ी सारा जो स्टार्च चावल में भी होता है ना और दाल भी काफ़ी गंदी होती है, तो दोनों चीज़ों को हमें दो से तीन बार बढ़िया से धो लेना है। तो लीजिए भाई, हमने दो से तीन बार इन्हें धो लिया है, बिल्कुल साफ़ हो गए हैं और बहुत ही ज़्यादा मतलब बढ़िया ये रेसिपी बनेगी। तो चलिए भाई, सारी चीज़ें हमारी तैयार हैं, फटाफट से देख लेते हैं नेक्स्ट प्रिपरेशन। तो यहाँ पे मैंने दो आलू को इस तरीके से कट कर लिया है। इसके पीसीस मैंने ना ज़्यादा बड़े रखे हैं और ना ही ज़्यादा छोटे रखे हैं, मीडियम साइज़ के दो आलू को मैंने काट लिया है। चलिए एक प्याज मैंने इस तरीके से लंबा काटा है, फटाफट से दिखा देती हूँ। चलिए भाई, यहाँ पे मैंने टमाटर लिया है, एक टमाटर को भी मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। दो से तीन हरी मिर्च काट लेंगे और साथ ही में मैंने एक शिमला मिर्च कट करी है। शिमला मिर्च के बीजों को हटा करके शिमला मिर्च को कट कर लिया। फ्रेंड्स, ये सभी चीज़ें सभी के घर में हमेशा अवेलेबल रहती हैं। आप यहाँ पे एक्स्ट्रा गाजर या फिर जो भी गोभी वगैरह भी अगर आपको पसंद है तो आप ले सकते हैं, जो नहीं पसंद करते हैं उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए भाई, फटाफट से प्रेशर कुकर चढ़ाते हैं, फटाफट से रेसिपी बनाते हैं। तो यहाँ पे तेल मैंने डाल दिया है, सरसों का तेल ही डालना है, इस बात का ध्यान रखिएगा क्योंकि सरसों के तेल में ही आता है बेस्ट रिजल्ट। तो चलिए तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे जीरा, साथ में डालेंगे हींग। फ्रेंड्स, जीरा हींग यहाँ पे बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, इनका भी अपना एक अलग सा फ्लेवर आता है जो कि बड़ा ही अच्छा लगता है। चलिए सभी चीज़ें अच्छे से क्रैकल हो गई हैं। अब यहाँ पे मैंने प्याज डाल दिया है।
तो चलिए भाई, प्याज को भी हम अच्छे से भून लेते हैं। तो फ्रेंड्स, प्याज को चलाते हुए ही भूनना है, ज़्यादा लाल या फिर एकदम डार्क कलर का हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। फ्लेम को मीडियम रखिए, उसे हल्का सा चलाते हुए भून लीजिए। फ्रेंड्स, प्याज जब हल्का सुनहरा होता है ना, और प्याज अच्छे से थोड़ा सा मतलब जो है मीठा पन आता है ना, जो कि खाने में बड़ा ही अच्छा लगता है। तो चलिए भाई, यहाँ पे हमने क्या किया है, हरी मिर्च भी ऐड करी है और फटाफट से दोनों चीज़ों को हम चलाते हुए बढ़िया से हल्का सुनहरा कलर आने तक भून लेंगे। फ्रेंड्स, अगर प्याज ज़्यादा काला हो जाए या फिर बहुत ज़्यादा डार्क कलर का हो जाए ना, तो वो मीठा सा नहीं रहता, वो एकदम से कड़वा हो जाता है, तो वो बिल्कुल पूरी रेसिपी को ख़राब ही कर देगा। तो बस हल्का सा ही गुलाबी इस तरीके का हो जाए, बस आप समझ लीजिएगा प्याज अच्छे से भुन करके तैयार हो गया है। तो चलिए भाई, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपना कटा हुआ टमाटर ऐड कर देंगे। तो चलिए भाई, टमाटर में काफ़ी सारा जो है पानी होता है ना, यानी टमाटर का जूस तेल में डालते हैं ना, तो इसका जो टेम्परेचर है ना वो एकदम से बढ़ जाता है, यानी एकदम से ही गरम तेल है और ठंडे टमाटर डाल देते हैं, टमाटर में काफ़ी सारा जो है जूस भी होता है ना, तो एकदम से ही आपका जो है ना स्टीम इतनी तेज़ बनती है कि हाथ जलने लगता है। तो चलिए भाई, अब ये शांत हो गया है। अब इस स्टेज पे मैंने शिमला मिर्च ऐड कर दी है। फटाफट से शिमला मिर्च को भी अच्छे से करेंगे मिक्स। ज़्यादा अब हमें भूनना नहीं है, सिर्फ मिक्स कर लेना है, क्योंकि शिमला मिर्च बहुत ही हल्की स्टीम में ही पक जाती है। तो चलिए भाई, सारी वेजिटेबल्स हमने अच्छे से फ्राई कर लिया यानी भून ली हैं। अब डालते हैं कुछ मसाले। तो सबसे पहले मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे डेढ़ चम्मच के करीब नमक ऐड करी, क्योंकि मैं बना रही हूँ अपने पूरे परिवार के लिए। आप जिस क्वांटिटी में बना रहे हो उस क्वांटिटी में नमक कम ज़्यादा कर लीजिएगा। साथ में आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पे जो है मैंने धनिया पाउडर डाला है। इससे जो हमारा जो टेक्सचर है ना काफ़ी अच्छा लगता है और टेस्ट भी बहुत ही टेम्पटिंग सा लगता है। चलिए एक चम्मच भर के मैंने रेड चिली पाउडर यहाँ पे ऐड किया है। साथ में अब यहाँ पे हम स्पेशल मसाला डालेंगे जो कि है पाव भाजी मसाला। जी हाँ फ्रेंड्स, पाव भाजी मसाला आप एक बार इस तरीके से डाल करके तो देखिए, बहुत ही ज़्यादा गजब का टेस्ट भी आता है, फ्लेवर भी काफ़ी बढ़ जाता है। तो चलिए एक चम्मच भर के मैंने यहाँ पे पाव भाजी मसाला ऐड किया है। अब हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा सा डालना है पानी और मसालों को अच्छे से भून लेना है। तो चलिए भाई, यहाँ पे हमने मसालों को अच्छे से पानी के साथ में मिक्स कर लेना है और फटाफट से अब हम क्या करेंगे, मसाले जब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चलिए इसे चला लेते हैं एक दो सेकंड के लिए ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए।
और अब हम क्या करेंगे, इसी स्टेज पे इसमें अपने जो आलू रखे थे ना हमने, पानी में धो करके, डुबो करके, उसे हम जो है इसी स्टेज पे ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, जब भी आप आलू काटिए तो पानी में ज़रूर डाल दीजिएगा, वरना आलू काला हो जाता है। तो चलिए भाई, आलू को भी हमने इसी स्टेज पे ऐड किया है। चलिए मिक्स कर लेते हैं मसालों और सब्जियों के साथ में आलू को भी। एक दो मिनट के लिए हमने इसे बढ़िया से भूनना है। तो पहले हम इसे मिक्स कर लेते हैं, फिर हम इसे कवर करके अच्छे से भून लेंगे। तो एक दो मिनट में ही आप देखेंगे ना, ये बढ़िया से भून जाएँगी। तो चलिए भाई, यहाँ पे हमें इसे पकाते हुए एक दो मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं तेल बिल्कुल सब्जियों से अलग हो गया, मसाला भी बहुत अच्छे से भुन गया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी फ्रेंड्स, मन तो कर रहा है कि बिल्कुल भी आगे रेसिपी मैं ना बनाऊँ, इसी सब्जी को बना करके खा लूँ, थोड़ा सा और पकाऊँ और बढ़िया से इसे एंजॉय करूँ। लेकिन हम जो रेसिपी बना रहे हैं ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है। तो चलिए भाई, अब यहाँ पे जो हमने दाल चावल धो करके रखे थे उसे हम इसमें ऐड कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, अब तो आप समझ ही गए होंगे कि हम क्या बना रहे हैं। हम बना रहे हैं बहुत ही स्वादिष्ट खिचड़ी की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए, अब यहाँ पे मैंने दाल चावल को भी ऐड कर दिया है। फटाफट से डालते हैं पानी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने तीन जो है तीन ग्लास के करीब पानी ऐड किया है। अगर आप इसको पतला खाना पसंद करते हैं, यानी गीला गीला जैसे खिचड़ी खाते हैं ना कुछ लोग, वैसा खाना पसंद करते हैं, तो आप यहाँ पे बड़ा कुकर लीजिए, उसमें चार पाँच गिलास पानी डाल दीजिएगा। लेकिन भाई मुझे तो ये थोड़ी सी खड़े यानी चावल एक एक अलग हो तभी अच्छा लगता है। तो मैंने अपने अकॉर्डिंग तीन गिलास पानी ऐड किया है। लास्ट में मैंने यहाँ पे गरम मसाला ऐड किया, आधा छोटा चम्मच के करीब। फ्रेंड्स, गरम मसाला लास्ट में ही ऐड करिएगा। अगर मसालों के साथ में हम गरम मसाला भून लेंगे ना, तो जो गरम मसाले का फ्लेवर है ना वो पक जाएगा और इतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं आता है। तो हमेशा मसाले भूनने के बाद जब पानी डालिए, बंद करना हो कुकर, उससे पहले ही ऐड कीजिए, फिर देखिए कितना बढ़िया टेस्ट आता है। चलिए अब हमने इसे कर दिया है कवर और दो सीटी आने तक हम इसका वेट करेंगे। एक सीटी हाई फ्लेम पे, एक सीटी लो फ्लेम पे लगवा लेंगे। लीजिए भाई, इसमें दो सीटी आ गई हैं और अब मैंने गैस को कर दिया है बंद। आप देख सकते हैं इसमें हल्के से बुलबुले उठ रहे हैं। जब तक इसमें से खुद स्टीम ना रिलीज़ हो जाए तब तक हम इसे बिल्कुल भी नहीं खोलेंगे। जब तक उसमें से स्टीम निकल रही है तब तक मैंने यहाँ पे लिया है एक तड़का पैन। आज हम लगाएँगे इसमें स्पेशल वाला तड़का। तो चलिए भाई, यहाँ पे हमने लिया है चार पाँच टेबल स्पून देसी घी। बहुत ही यूनिक रेसिपी है फ्रेंड्स, एक बार आप इस तरीके से बना करके तो देखिए, आपको मज़ा ना आ जाए तो कहना। तो चलिए भाई, यहाँ पे मैंने ले लिया है देसी घी। फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है, घी को हमें पकाना नहीं है, बिल्कुल लो रखना है, बिल्कुल गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का गुनगुने में ही हमें जीरा डालना है। साथ में मैंने इसका फ्लेवर बढ़ाने के लिए दो जो है छोटी सी सिनेमन स्टिक ले ली है, बहुत थोड़ी ही डालनी है।
अब यहाँ पे मैंने एक मोटी इलायची को इस तरीके से तोड़ लिया है। इससे फ्लेवर और खुशबू काफ़ी अच्छी आती है। तो तोड़ करके हम इस स्टेज पे ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी जो है बुलबुले नहीं उठ रहे हैं क्योंकि फ्लेम मैंने बिल्कुल लो ही रखा हुआ है। चलिए अब यहाँ पे मैंने ले ली है साबुत सूखी लाल मिर्च। तो दो से तीन आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब यहाँ पे हम इसमें बढ़िया से जो है इसको पकने देंगे, लेकिन फ्लेम को लो ही रखना है। घी का फ्लेवर जो है ना खिल के आना चाहिए मसालों में। फ्रेंड्स जो मैं इसमें मसाले डाल रही हूँ ना, इससे देखिएगा रेसिपी आपकी ना कितनी गजब की बनेगी। चलिए भाई, दो लौंग मैंने यहाँ पे ऐड की है। इन मसालों का जो फ्लेवर आएगा ना आपकी खिचड़ी में खिचड़ी में चार चाँद लग जाने वाले हैं। तो चलिए भाई, गैस को अब कर दिया है मैंने बंद। कुछ भी चीज़ हमारी जली नहीं है और जब हमारी गैस बंद हो जाएगी, हल्का सा घी को ठंडा करने के बाद मैंने इसमें डाल दी है हींग। ये फ्रेंड्स स्पेशल वाला तड़का जब आप अपनी खिचड़ी में लगा देंगे ना, ये खुशबूदार, इसमें दालचीनी का, लौंग का, मोटी इलायची का, जीरा, हींग, साबुत लाल मिर्च का फ्लेवर है ना, वाह फ्रेंड्स गजब का टेस्ट आएगा आपकी खिचड़ी में। तो चलिए भाई, तड़का भी बन करके बिल्कुल तैयार है। चलिए फटाफट से खोल लेते हैं कुकर। तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी पूरे परिवार के लिए मैंने ये खिचड़ी बना करके तैयार की है। भाई मुझे खिचड़ी इस तरीके की ही पसंद आती है, एक एक चावल अलग अलग हो। फ्रेंड्स अगर आपको गली खिचड़ी पसंद हो तो आप बड़ा कुकर लीजिएगा, इसमें काफ़ी सारा पानी ऐड करिएगा तो फिर गली खिचड़ी हो जाएगी। लेकिन भाई मेरे हिसाब से तो ये खिचड़ी बिल्कुल परफेक्ट है। तो लीजिए भाई, यहाँ पे प्लेट तैयार कर ली है। तो प्लेट में मैंने मूली, टमाटर, हरी मिर्च डाली है। तो भाई अचार कैसे रह जाए, तो चलिए फटाफट से रखते हैं अचार और करते हैं अपनी स्वादिष्ट खिचड़ी को सर्व। तो फ्रेंड्स इस खिचड़ी को गरम-गरम ही खाइएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। तो लीजिए भाई, मैंने इसे क्या किया है ना, चमचे से सर्व कर रही हूँ, आप इसे करछी से ही सर्व कीजिएगा क्योंकि ये देखिए निकलने में दिक्कत हो रही है। चमचा जो होता है ना वो एकदम गोल होता है तो थोड़ा सा निकलने में दिक्कत हो रही है, लेकिन कोई बात नहीं, हम इसे हैंडल कर लेंगे। तो चलिए भाई, चमचा हम इस तरीके से घुमाते हुए इसको बढ़िया से फैला लेंगे। तो लीजिए भाई, गर्मा गर्म हमारी जो है ये खिचड़ी बन करके तैयार है। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही पौष्टिक बनी है, स्वादिष्ट तो इतनी ज़्यादा है कि मैं जितनी तारीफ़ करूँ कम ही है। तो लीजिए भाई, ये स्पेशल वाला तड़का हम इसके ऊपर डाल देंगे। फ्रेंड्स आप सोच रहे होंगे कि ये वाला तड़का कुकर में ही डाल देते डायरेक्ट। फ्रेंड्स ये जब भी आप खाइएगा ना तो इस तरीके से ऊपर से डालिएगा, क्योंकि जब हम घी वगैरह खिचड़ी में डालते हैं ना तो ऊपर से ही डालते हैं, उसका फ्लेवर ही अलग आता है। तो चलिए जितना जिसको पसंद हो उतना घी आप ऐड करिए और जैसे जैसे सर्व करिए सबकी प्लेट में इस तरीके से घी का ये जो स्पेशल वाला तड़का है ना ज़रूर लगाइएगा।
बहुत ही अमेजिंग ये खिचड़ी बन करके तैयार हुई है। फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी, जब भी कुछ मन हो ना बनाने का तो ये खिचड़ी ज़रूर बनाइएगा, सभी को बहुत पसंद आएगी। हेल्दी तो ये है ही है, साथ में बहुत टेस्टी है। हमने इसे पाव भाजी मसाले के साथ में बनाया है। फ्रेंड्स, शायद ही कभी आपने इस तरीके की पाव भाजी वाली जो है खिचड़ी बना करके खाई हो। फ्रेंड्स, बहुत आपने खिचड़ी बनाई होंगी, बहुत खाई होंगी, लेकिन एक बार मेरे इस तरीके से बना करके तो देखिए, ना उंगलियां चाटे तो कहना। भाई मेरी रेसिपी अगर आपको ज़रा भी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो लीजिए भाई, स्वादिष्ट खिचड़ी बन करके बिल्कुल तैयार है। आप इसे कब बना रहे हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और आपको मेरा ये नया तरीका कैसा लगा ये भी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, आई होप आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो चलिए भाई, मैं तो चली इसे गर्मा गर्म खाने, बहुत ही स्वादिष्ट, मुझसे तो नहीं हो रहा वेट। तो लीजिए भाई, मैं तो चली इसे खाने, मज़ा आ गया फ्रेंड्स, अमेजिंग। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।